नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताऊंगा icici bank की net banking से बैंक अकाउंट स्टेटमेंट और जो टैक्स का एक फॉर्म twenty six A S होता है वो कैसे download किया जा सकता है। सबसे आसान तरीका आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन करके टाइप करना है I C I C I bank net banking। मैं net banking के थ्रू आपको बता रहा हूँ और net banking का ये पहला ही पेज दिख रहा है, इंटरनेट बैंकिंग, इसी पेज पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर I C I C I bank internet banking login now, ये जो बटन दिख रहा है इसी पर आपको क्लिक कर लेना है दोस्तों। क्लिक करने पर यहाँ पर लॉगिन के लिए दो ऑप्शन मिलते हैं, यूज़र आईडी और आपका फ़ोन नंबर। आप फ़ोन नंबर से भी इसको लॉगिन कर सकते हैं, यूज़र आईडी से भी। तो यूज़र आईडी से मैं इसको करना चाहता हूँ। अगर आप यूज़र आईडी पासवर्ड भूल गए हैं तो यहाँ पर get user I D get password का भी आइकन दिया गया है, तो यहाँ से आप यूज़र आईडी और पासवर्ड ले भी सकते हैं। यूज़र आईडी नॉर्मली आपकी जो कस्ट आईडी कस्टमर आईडी होती है वही यूज़र आईडी होती है। जैसे मैंने यहाँ पर पासवर्ड बनाया हुआ है तो पासवर्ड टाइप करके मैं लॉगिन इसको कर लेता हूँ। लॉगिन करने पर जो इसका होम पेज का इंटरफेस कुछ इस तरह से दिखता है। यहाँ पर दोस्तों स्टेटमेंट आप दो तरीके से निकाल सकते हैं, एक तो आप download कर सकते हैं, दूसरा अपनी ईमेल पर मंगवा सकते हैं। मैं दोनों तरीके आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर जो ये बैंक अकाउंट लिखा है इसी पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद अकाउंट्स पे आपको क्लिक करना है दोस्तों। क्लिक करने पर आपका नाम आएगा, आपका अकाउंट नंबर इस तरीके से आएगा। यहाँ पर व्यू डिटेल स्टेटमेंट, इसी पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर डेट रेंज सेलेक्ट कर सकते हैं, from date to date. From date में यहाँ पर इस तरीके से कैलेंडर ओपन होता है, यहाँ से आपको डेट मंथ सेलेक्ट करना है और टू डेट बाय डिफ़ॉल्ट आज की आती है। और ये सेलेक्ट होने के बाद आप इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर download as P D F का एक ऑप्शन आता है, आप पीडीएफ फॉर्मेट में इसको download कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप लेफ्ट की तरफ अगर देखेंगे ई स्टेटमेंट का एक आइकन दिख रहा है, यहाँ से भी आप स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। चलिए मैं पहले इसको स्क्रॉल डाउन करके आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए download as P D F, यहाँ पर ये सेलेक्ट करके ओके करना है। दूसरा तरीका है दोस्तों स्टेटमेंट ओवर ईमेल का जो ये मेन्यू दिख रहा है इसी पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपकी मेल आईडी पूरी लिखी नहीं आती है, यहाँ पर क्रॉस क्रॉस आता है। यहाँ से आप डेट रेंज सेलेक्ट करके कर सकते हैं। अगर आपकी ईमेल आईडी रजिस्टर नहीं है तो अपडेट ईमेल का यहाँ पर ऑप्शन है, यहाँ से अपडेट भी कर सकते हैं, नहीं तो इसको आप सबमिट कर दीजिए। सबमिट करने के बाद देखिए यहाँ पर कंफर्मेशन एक मैसेज आ गया है, your service request has been submitted successfully. तो यहाँ से आपकी रजिस्टर मेल पर थोड़ी देर में मेल आ जाती है। और एक और तरीका है दोस्तों स्टेटमेंट download करने का, जो ये ई स्टेटमेंट का यहाँ पर ये मेन्यू बार बना है, इसी पर आपको क्लिक करके स्टेटमेंट download कर लेनी है। Twenty six A S download करने के लिए दोस्तों एक मैं आपको तरीका बताऊंगा। यहाँ पर पेमेंट एंड ट्रांजैक्शन, यहाँ पर टैक्स सेंटर जहाँ पे लिखा है वहीं पर आपको क्लिक करना है।
टैक्स सेंटर में जैसे ही आप क्लिक करते हैं, यहाँ पर पहला ही ऑप्शन है view tax credit statement form twenty six A S. ये व्यू वाले आइकन पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों, आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर ओ टी पी आएगा। वो ओ टी पी यहाँ पर टाइप करके आप सबमिट कर दीजिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है, जब भी आप लोन के लिए लेते हैं तो ये मांग लिया जाता है। यहाँ पर इस तरीके से पैन कार्ड नंबर आएगा, इसको अपडेट कर दीजिए। अपडेट करने के बाद एक ये बॉक्स आएगा, बॉक्स में टिक मार्क करके इसको प्रोसीड कर दीजिए। प्रोसीड करने के बाद दोस्तों यहाँ पर view form twenty six blue colour का एक लिंक है, इसमें क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे असेसमेंट ईयर आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ से आप पिछले दस साल की कर सकते हैं। व्यू एज आपको H T M L select करना है और यहाँ पर व्यू download वाले आइकन पर क्लिक करना है और इसको पी डी एफ में एक्सपोर्ट करने के लिए एक्सपोर्ट टू पी डी एफ यहाँ पर क्लिक करके आप पी डी एफ फॉर्मेट में इसको डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो ये पी डी एफ में यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। इसको मैं ओपन करके दिखा भी देता हूँ। ये इस तरीके से टैक्स का फॉर्मेट आता है दोस्तों, जहाँ से भी आपका टी डी एस कटता है, टी डी एस की डिटेल इसमें आती है। इसको आप डाउनलोड करके अपने कंप्यूटर पर, अपने फ़ोन पर सेव कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगर आप कोई लोन लेना चाहते हैं तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं इस नंबर पर। चैनल सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए। मैंने कई सारे बैंक पर वीडियो बनाए हैं दोस्तों, जैसे कि H D F C bank, Axis bank और बहुत सारे के वाई सी रिलेटेड भी मैंने वीडियो बनाए हैं। फिर मिलता हूँ नए वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद।